हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का TS Education Center में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे आवर्त सारणी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और उत्तर जो आपके सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का पहला क्वेश्चन है, सबसे अधिक गलनांक और क्वथनांक वाला अधातु कौन सा है? इसका सही आंसर है सबसे अधिक गलनांक और क्वथनांक वाला अधातु कार्बन है। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक ऑक्सीकरण संख्या दर्शाने वाला तत्व कौन सा है? इसका सही आंसर है सबसे अधिक ऑक्सीकरण संख्या दर्शाने वाला तत्व ऑस्मियम है। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक प्रबल ऑक्सीकारक तत्व कौन सा है? इसका सही आंसर है सबसे अधिक प्रबल ऑक्सीकारक तत्व फ्लोरीन है। अगला क्वेश्चन है, वायुयान के टायरों में कौन सा अक्रिय गैस भरा जाता है? इसका सही आंसर है वायुयान के टायरों में हीलियम गैस भरा जाता है। अगला क्वेश्चन है, आवर्त सारणी में सबसे अधिक और सबसे कम क्वथनांक वाला तत्व कौन सा है? इसका सही आंसर है आवर्त सारणी में सबसे अधिक क्वथनांक वाला तत्व टंगस्टन और सबसे कम क्वथनांक वाला तत्व हीलियम है। अगला क्वेश्चन है, आवर्त सारणी में किस आवर्त के तत्वों को प्रारूपी तत्व कहा जाता है? इसका सही आंसर है तीसरे आवर्त सारणी के तत्वों को प्रारूपी तत्व कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, कौन से तत्वों के बाह्यतम तीन कोश अपूर्ण होते हैं? इसका सही आंसर है आंतरिक संक्रमण के तीन कोश अपूर्ण होते हैं। अगला क्वेश्चन है, आवर्त सारणी का सबसे हल्का धातु कौन सा है? इसका सही आंसर है आवर्त सारणी का सबसे हल्का धातु लिथियम है। अगला क्वेश्चन है, आवर्त सारणी का सबसे पहला तत्व कौन सा है? इसका सही आंसर है आवर्त सारणी का पहला तत्व हाइड्रोजन है। अगला क्वेश्चन है, आवर्त सारणी का पहला धातु कौन सा है? इसका सही आंसर है आवर्त सारणी का पहला धातु लिथियम है। अगला क्वेश्चन है, डोबेराइनर ने ज्ञात तत्वों में कितने त्रिक को ज्ञात कर लिया था? इसका सही आंसर है डोबेराइनर ने ज्ञात तत्वों में तीन त्रिक को ज्ञात कर लिया था। अगला क्वेश्चन है, न्यूलैंड्स द्वारा किए गए तत्वों के वर्गीकरण में अंतिम तत्व कौन था?
इसका सही आंसर है न्यूलैंड्स द्वारा किए गए तत्वों के वर्गीकरण में अंतिम तत्व थोरियम था। अगला क्वेश्चन है, मेंडलीफ के आवर्त सारणी में कितने तत्व ज्ञात थे? इसका सही आंसर है मेंडलीफ के आवर्त सारणी में तिरसठ तत्व ज्ञात थे। अगला क्वेश्चन है, आधुनिक आवर्त सारणी का प्रतिपादन किसने किया था? इसका सही आंसर है आधुनिक आवर्त सारणी का प्रतिपादन मोस्ले ने किया था। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन का परमाणु भार कितना होता है? इसका सही आंसर है हाइड्रोजन का परमाणु भार एक होता है और इसका परमाणु क्रमांक भी एक ही होता है। अगला क्वेश्चन है, आवर्त सारणी में न्यूनतम आयनीकरण ऊर्जा किसका है? इसका सही आंसर है आवर्त सारणी में न्यूनतम आयनीकरण ऊर्जा सीजियम का है। अगला क्वेश्चन है, किसको आवर्त सारणी के जनक के रूप में जाना जाता है? इसका सही आंसर है मेंडलीफ को आवर्त सारणी के जनक के रूप में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, डी ब्लॉक के तत्व को क्या कहा जाता है? इसका सही आंसर है डी ब्लॉक के तत्व को संक्रमण तत्व कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, आवर्त सारणी का सबसे जहरीला तत्व कौन सा है? इसका सही आंसर है आवर्त सारणी का सबसे जहरीला तत्व प्लूटोनियम है। अगला क्वेश्चन है, आवर्त सारणी का सबसे हल्का तत्व कौन सा है? इसका सही आंसर है आवर्त सारणी का सबसे हल्का तत्व हाइड्रोजन है। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर भी करें।